दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपका अपने चैनल दोस्तों इस बार फिर से लेटेस्ट अपडेट लेकर अपडेट क्या दोस्तों एडीएस आपने नाम सुना होगा industrial safety course और ये ऐसा industrial safety course है जो safety फील्ड में बड़ा ही मशहूर है और मशहूर कोर्स के लिए मशहूर इंस्टीट्यूट से लेके आऊँ दोस्तों। ऐसा इंस्टीट्यूट है दोस्तों जो ऑल ओवर इंडिया में फेमस है। ये इन इंस्टीट्यूट से अगर आप कोर्स करते हो, जैसे RLI फरीदाबाद हो गया, cli mumbai हो गया, RLI कानपुर हो गया, RLI चेन्नई हो गया, RLI कोलकाता हो गया, अगर ये इंस्टीट्यूट से अगर आप ADIS safety course करते हो तो आपको दोस्तों जॉबली जो मार्केट में जो जॉब है वो ईजिली आपको मिल सकता है और आपको अच्छे पैकेज पे जॉब मिल सकता है अगर आपने इन जगहों में से किसी एक जगह से कोर्स किया। लेकिन यहाँ से कोर्स करने का भी दोस्तों यहाँ मैंने ऑलरेडी आपने हेडिंग देखा डिफरेंस बिटवीन, तो इनमें से भी दोस्तों जैसे आपने देखा एक दो तीन चार पाँच, इन पांचों में जैसे जो डिफरेंस है वो मैं बताने वाला हूँ कौन आपके लिए बेटर रहेगा। RLI कोलकाता में और RLI Faridabad, C L I Mumbai, RLI Kanpur, RLI Chennai में क्या फ़र्क है, इनमें क्या सिमिलैरिटी है जो आपके लिए बेटर रहेगा कोर्स करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल जैसे मैं इसमें बात करने वाला हूँ फ्रेशर को जॉब किसमें, I mean किसमें कौन है ऐसा इंस्टीट्यूट जहां आपको फ्रेशर का जॉब मिल सकता, I mean fresher के बेस पे आप ले सकते हो। जैसे R C L I Mumbai for example, यहाँ पे आपके पास एक्सपीरियंस होगा तो ही आपको एडमिशन मिल सकता है इस एडीएस में करने के लिए। इसी तरह दोस्तों अगर मान लो कोई मुंबई का बंदा है तो क्या उसको चेन्नई में एडमिशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये पूरा डिटेल में आज दोस्तों वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं लेके चलता हूँ difference between
RLI Kolkata and CLI और RLI में जो मेन कॉमन है दोस्तों वो है डीजी फासली। ये डीजी फासली के अंडर में आता है। डीजी फासली क्या होता है? Director general factory advice and labour institutes. तो ये डीजी फासली के अंडर में आता है, चाहे RLI कोलकाता हो या बाकी के RLI या CLI, ये कॉमन हो गया। अब डिफरेंस की बात करूं दोस्तों, डिफरेंस जो दोस्तों पहला जो है दोस्तों, इसमें आप RLI कोलकाता में आप एज ए फ्रेशर आपको मौका मिल सकता है, चांस मिल सकता है अगर सीट अवेलेबल रहेगा तो, कंडीशन अप्लाई है, फ्रेशर को चांस है। लेकिन CLI और बाकी के RLI में आपको कोई चांस नहीं, आपको एक्सपीरियंस ही चाहिए। फिर इसके बाद दूसरा क्या है दोस्तों, RLI में आप सेमेस्टर वाइज एग्जाम देना रहता है, हर छः महीने पे बोर्ड का एग्जाम होगा वो आपको देना रहेगा। लेकिन दोस्तों CLI और RLI में दोस्तों ईयरली एग्जाम का पैटर्न है वो आपको फॉलो करना रहेगा, देना रहेगा। फिर उसके बाद दोस्तों RLI कोलकाता में आपको जो बोर्ड फॉलो होता है वो होता है West Bengal state council technical education, और CLI और RLI जो है दोस्तों स्टेट के हिसाब से, अगर CLI से कर रहे हैं तो MSBT होगा, अगर दूसरे जैसे RLI कानपुर से कर रहे हैं तो यूपी स्टेट बोर्ड हो गया। उसी तरह डिफरेंट डिफरेंट स्टेट बोर्ड है जहां से आप कर रहे हैं। फिर इसके बाद दोस्तों अवेलेबिलिटी की बात करूं तो दोस्तों RLI कोलकाता में टोटल फिफ्टी फाइव सीट्स हैं और बाकी के RLI में दोस्तों पचास से लेके तिरसठ के बीच में सीट अवेलेबल है। और।
तो दोस्तों अगर आप ADIS safety course कर रहे हैं RLI कोलकाता से या RLI फरीदाबाद से, CLI Mumbai, RLI कानपुर या RLI चेन्नई से, चेन्नई से, तो अगर आप एग्जाम से रिलेटेड हो गया या आप कोर्स से रिलेटेड हो गया या किसी टॉपिक से रिलेटेड हो गया या दोस्तों इंटरव्यू से रिलेटेड हो गया, तो दोस्तों हमारे साथ जुड़ सकते हैं लेटेस्ट अपडेट के लिए। और वीडियो से कुछ फ़ायदा हुआ दोस्तों वीडियो लाइक जरूर कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और आप लोगों के लिए इस तरह की मैं लेटेस्ट अपडेट मैं फ्यूचर में भी दोस्तों लाता रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then दोस्तों thank you very much, wish you all the best.